आज की ये भिंडी मसाला जो आपको साथ सेर करने जा रहा हूँ ये जितना मुझे पसंद है उससे कई गोना जादा आपको भी पसंद आने वाली है तो सबसे पहले गैस पे चड़ाईए पैन या करहाई और इसमें हम लेंगे चार चमच बेसन बेसन को अच्छे से एक से डेड़ मिनट तक low to medium flame पे रोष्ट कर लेना है यानि की भून लेना है एक से दो मिनट भूनने के बाद हम इसमें कुछ बेसिक मसाले डालेंगे तो यही पर हम डाल देते हैं आदा छोटा चमच हल्दी पाउडर, आदी छोटी चमच मिर्ज पाउडर, आदा छोटा चमच दनिया पाउडर, आदा छोटा चमच जीर्या पाउडर और एक चोथाई चमच सौंग पाउडर यहीं पर डाल देंगे स्वादानुसार नामा और इन साड़ी चीजों को तक्रीबन हम एक मिनट और रुष्ट करेंगे उसके बाद हम फ्लेम को बंद करेंगे और आगे की काम करेंगे तो यहीं पे फ्लेम को बंद कर दे और इन साड़ी मसालों को और बेशन को एक पिलेट में ट्रांसफर कर दे ताकि यह थोड़ा ठंडे हो जाए ठंड होने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चमश सरसो का तेल और अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमको यह भींडी में भरना है मसाले को यहां पर आप भिंडी को धो कर सुखा ले या सुखे कपरे से सुती का कपरे से पूछ ले और उसके बाद आप कट करें तो यहां पर हमने एक भिंडी को दोनों किनारों से कट करके हटा देंगे उसके बाद बीचो बीच कट्स लगाएंगे तो इस तरीके से आप फैला दे त ताकि हमको मसाला भरने में असानी हो जाए और भींडी में मसाले भी अच्छे से भर सकें तो इसी तरीके से आपको भींडी को दोनों किनारों को कर्ष करना है उसके बाद आप बीचों बीच कर्ष लगाएं और उसके बाद मसाले को भरें तो यहां पर आप भींडी उसे आपको इस तरीके से भढ़ लेना है भिंडी के बिच व बिच आपको मसाले को भढ़ना है और इस तरीके से हम भढ़ कर सभी भिंडी को तयार कर लेते हैं यहां पर आप गैस पर पैंच चराए अकड़ाई चराए और उसमें डाले दो से तीन चमच सरसो का तेल जो आप कोकिन वाइल इस्तेमाल करते हैं वो भी ले सकते हैं लेकिन मैं खास करके सरसो वैल में ही सबजी बनाया करती हूँ और जब इसे तेल गर्म हो जाए उसके बाद आप सभी भिंडी को जो भढ़ कर रखे हैं भिंडी उसको तेल में डाल दे और एक मिनट तक आप तेल में डाल कर और फैला देजे भिंडी को और छोड़ दे उसके बाद हम क्या करेंगे कि एक मिनट बाद हम भिंडी को मिक्स क ताकि भिंडी जले नहीं एक तरब से और फ्लेम को लोटू मेडियम रखे यहां पर इस बात की ध्यान दे इसके बाद हम भिंडी को चार से पांच मिनट तक इसी तरह के से पकने देते हैं बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि भिंडी जले नहीं चार से पांच मिनट बाद आप का करें कि जो हमें मसाले भरने के बाद बचे थे उसके यहीं पर डाल दे और डालने के बाद आप अच्छे से मिक्स करें सबजी और मसाले को और उसके बाद हम क्या करेंगे कि कभर करके इसको पकने देंगे तो जैसे भिंडी अच्छे से मिक् रोटी सी रिक्वेस्ट है अगर मेरे वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक जरूर करें कबर करने के बाद साथ से आठ मिनट पकाएं सबजी को साथ से आठ मिनट बाद आप देखेंगे कि भींडी अलमुष्ट पकर तयार हो चुकी है इन भींडी मसालों के साथ ग कि यहरो चाहिएगा कम देखेंगे बाद आखेंगे कि भींडी मुष्ट कर तो इसाथ नहीं कर agまぁ दोसे रिक्वारा लाइएग गार